नेपा टॉप आई ड्रॉप जोकी बनाया जाता है एंटोप फर्मसिटिका के दुवारा बनाया जाता है नेपा फैनिक 0.1% इसके अंदर रहता है और यह ड्रॉप जोकी इसका MRP 240 रॉपीज रहता है और यह ड्रॉप बहुत यूजपुल ड्रॉप है जिसको स्टोरेज किया यूज़ करते हैं ड्रक के से कांट करें का सेप्टी एडवाइस क्या रखने का है डोज मीस हो जाए तो कैसे लेने का और इसका सब्स्ट्टूट कौन को अविलेबल है तो वो सब बाते इस वीडियो में मैं सेयर करूंगा ताकि आपको नेपा टॉप आई ड्रॉप के बार टॉप फार्मासिटी का प्राविट लिमिटेड के दूवारा नैपा फैलिक 0.1% वेट बाई बॉलियम और इसको स्टोरेज डूम टेंपरेटर के ऊपर किया जाता है और यह जो यूज होता है यह दर्द के अंदर यूज होता है और आई इसको डॉक्टर इसको रिकमेंड यह जाए तो यह जाए तो इस ड्रॉप को अगर आप ज़्यादा यूज कर रहे हैं डौक्टर के सला से यूज हो सकता है और आपकी बॉड़ी के अंदर जो आखों के अंदर जो नसे रहते हैं उसके उपर प्रेसर ज्याद़ बन सकता है और आखों में पानी बहुत अगत लगा है और इसको आखों के अंदर लगा है और इसको यूज करें तो इसके सेक्वेल करके यूज करें इसके लेबल को अच्छी तरह ड्रग है NSAID ड्रग है जो कि ब्लॉक कर दिता सर्टन केमिकल मेसेंडर को जो कि इंप्लामेशन्स के लिए पेंड के लिए रेडनेस के लिए और स्वेलिंग के लिए रेस्पॉंसिबल रहता है तो नेपा टॉप आइड्रोप ऐसे काम करता तो इसके बारी में अगर आपको कु वीडियों में तब तक के लिए अपना ख्याल रखे